BYJU'S Exam Prep IAS के हिंदी यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था खंड दो को लेकर आपके सामने हैं। Target Prelims 2024 का जो program चल रहा है हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए, कल हमने खंड एक किया था, आज हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था का खंड दो करेंगे। फिर वही पुराने फॉर्मेट पर हम लोग ऑब्जेक्टिव प्रश्न पहले देखेंगे और प्रश्नों के आधार पर जो जो संकल्पनाएं, जो जो सिद्धांत, जो जो तथ्य हमारे लिए महत्वपूर्ण होगा, हमारे लिए आवश्यक होगा, उस पर चर्चा करेंगे। स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक के संदर्भ में न्यूनतम आरक्षण प्रणाली है। न्यूनतम आरक्षण प्रणाली, विकल्प देखिए, फिर मैं इस पर आपको विस्तार से बताऊंगा। पहला विकल्प है वह न्यूनतम नकद जमा राशि जिसे अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को आरबीआई के पास रखना होता है। यह न्यूनतम आरक्षण प्रणाली नहीं है, इसे हम लोग नकद आरक्षण अनुपात कहते हैं, जिसे हिंदी में सीआरआर कहा जाता है, अंग्रेजी में सीआरआर कहा जाता है। दूसरा विकल्प है, इसलिए पहला विकल्प गलत हो जाएगा। दूसरा विकल्प है वह न्यूनतम जमा राशि जिसे अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को सरकारी प्रतिभूतियों के रूप में रखना होता है। यह भी विकल्प गलत है, क्योंकि इसे हम लोग एसएलआर कहते हैं, जिसे हिंदी में सांविधिक तरलता अनुपात कहते हैं। तीसरा विकल्प है वह न्यूनतम रिजर्व जिसे आरबीआई को स्वर्ण बुलियन और विदेशी मुद्राओं के रूप में रखना होता है। यह विकल्प सही। मैं अभी बताऊंगा कि यह विकल्प क्यों सही है और न्यूनतम आरक्षण प्रणाली है क्या, तब आपको समझने में आसानी होगी। चौथा विकल्प है वह न्यूनतम राशि जिसे आरबीआई द्वारा राज्य सरकारों को ऋण देने हेतु पृथक रखना होता है, गलत। अब अगर हम देखें तो आरबीआई किस आधार पर नए नोट की छपाई करती है, नए नोटों की प्रिंटिंग करती है, इसमें आपको दो चरण मिलेंगे, दो प्रणालियां मिलेंगी। 1956 ईस्वी तक हम इसे कहते हैं आनुपातिक आरक्षित प्रणाली या इंग्लिश में जिसे कहते हैं प्रोपोर्शनल रिजर्व सिस्टम, जिसमें 40% आरबीआई को स्वर्ण बुलियन या विदेशी मुद्रा में रखना होता था। जितनी भी नए नोटों की छपाई करनी है उसका 40% स्वर्ण बुलियन या विदेशी मुद्रा के रूप में रखना होता था। इस प्रणाली में परिवर्तन किया गया उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में और तब आया न्यूनतम आरक्षण प्रणाली। और उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन से लेकर अब तक जो प्रणाली चल रही है उसे हम लोग कहेंगे न्यूनतम आरक्षण प्रणाली। इसमें तीन परिवर्तन हुए। छप्पन सत्तावन में पहला आया, उन्नीस सौ सत्तावन के बाद दूसरा आया और उन्नीस सौ छियानवे के बाद तीसरा आया। उन्नीस सौ छियानवे में जो तीसरी, तीसरा संस्करण आया, प्रणाली तो वही है न्यूनतम आरक्षण प्रणाली या न्यूनतम आरक्षित प्रणाली, लेकिन इसके संस्करण में परिवर्तन किए गए और जो अभी वर्तमान में हमारे सामने उपस्थित है वह इसका तीसरा संस्करण है, जिसमें 115 करोड़ रुपए मूल्य का स्वर्ण और 85 करोड़ मूल्य की विदेशी मुद्रा आरबीआई को रखनी होती है और जितनी मात्रा में सरकार चाहे उतनी मात्रा में नए नोटों की छपाई सरकार करवा सकती है। अब इसके परिणाम क्या हुए और उन्नीस सौ तिरानवे में भारत सरकार और आरबीआई के बीच समझौता क्या हुआ और उस समझौते को उन्नीस सौ छियानवे से लागू किया गया, इस पर आप लोग देख लेंगे। तो यह नए नोटों की छपाई से संबंधित है। अगला प्रश्न है, निवेशकों द्वारा दीर्घकालिक विकास की क्षमता वाली स्टार्टअप कंपनियों और छोटे व्यवसायों में निवेश किया जाता है। सामान्यतः यह निवेश संपन्न निवेशकों, निवेश बैंकों और किसी अन्य वित्तीय संस्थानों द्वारा किया जाता है। हालांकि यह हमेशा केवल मौद्रिक रूप में ही नहीं होता है, इसे तकनीकी या प्रबंधकीय विशेषज्ञता के रूप में भी प्रदान किया जाता है। उपर्युक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किस प्रकार के निवेश, किस प्रकार के निवेश का वर्णन किया गया है?
तो अगर आप ऊपर का पैराग्राफ पढ़ेंगे तो आप यहां देखिए निवेशक बैंक लिखा हुआ है, साथ में तकनीकी और प्रबंधकीय विशेषता भी लिखी हुई है। इसीलिए पहला विकल्प, तीसरा विकल्प और चौथा विकल्प नहीं आएगा, क्योंकि एंजल इन्वेस्टर्स जो होते हैं या व्यक्तिगत निवेश जो होता है और पीयर टू पीयर लेंडिंग जो होती है, इस तीन में निवेशक बैंक शामिल नहीं होते। तो अगर आप पैराग्राफ को सही तरीके से देखेंगे, अगर आप ध्यान से उसे पढ़ेंगे तो आपको आंसर उसी के अंदर छिपा हुआ मिल जाएगा। दो दो शब्दों का प्रयोग, निवेशक बैंक और तकनीकी और प्रबंधकीय विशेषज्ञता, ये दो बातें, तो हमें तीन विकल्प खत्म हो जाते हैं। इसका उत्तर होगा डी, जिसको हम लोग वेंचर कैपिटल कहा जाता है। अगला प्रश्न, नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी ये क्या है? आप देखेंगे इसे 2022 में स्थापित किया गया और यह भारत की पहली बैड बैंक है। बैड बैंक मतलब जिसे हम लोग असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी एआरसी कहते हैं। भारत में निजी एआरसी काम कर रहे थे नरसिम्हन समिति की सिफारिशों के बाद, लेकिन भारत के निजी एआरसी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का पूंजीगत आधार काफी कम था। इसीलिए सरकार ने स्पेन, अमेरिका, ग्रेट ब्रिटेन, चीन आदि राष्ट्रों के अनुभवों के आधार पर अपना यानी सरकार का खुद का बैड बैंक या एआरसी स्थापित करने का निर्णय लिया, जिसे एनएआरसीएल कहते हैं। अब हम विकल्प देखते हैं। पहला, इसमें 100 करोड़ रुपए और उससे अधिक के बैड लोन शामिल होंगे। गलत है, यहां 500 करोड़ है, तो पहला कथन गलत हो जाएगा। दूसरा, यह पहली असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है जहां अधिकांश स्वामित्व निजी क्षेत्रकों के बैंकों के पास है। गलत है, क्योंकि एनएआरसीएल में इक्यावन प्रतिशत भागीदारी सार्वजनिक बैंकों की है।
यानी मेजॉरिटी स्वामित्व निजी क्षेत्र के बैंक का नहीं है। दूसरा विकल्प गलत है। तो ये प्रश्न निजी क्षेत्र आया कहां से? एनएआरसीएल की एक सहयोगी इकाई है जिसे हम आईडीआरसीएल कहते हैं। आईडीआरसीएल एजेंट है, एनएआरसीएल प्रिंसिपल अर्थात प्रमुख एजेंसी। आईडीआरसीएल निजी क्षेत्र की बहुलता इसमें है। आईडीआरसीएल में इक्यावन प्रतिशत भागीदारी निजी क्षेत्रों की है या निजी क्षेत्र के बैंकों की है, एनएआरसीएल में नहीं है। तो ये दोनों विकल्प गलत हो गए, दोनों दोनों कथन गलत हो गए। तीसरा कथन, इसे बैंकों और गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों से इक्विटी के माध्यम से पूंजीकृत किया जाएगा, यह कथन सही है। इसलिए इसका आंसर, इसका उत्तर होगा कि कितने सही हैं, केवल एक सही है। यानी तीन कथनों में से केवल एक कथन सही है, तीसरा कथन। फिर यहां पर कल की तरह आप देखेंगे प्रश्न के निर्देश पर गौर कीजिए। उपर्युक्त कथनों में से कौन सही है नहीं पूछ रहा, कितने सही हैं, दोनों में अंतर है। अगर कौन सही पूछता तो केवल तीन होता, लेकिन कितने सही हैं, तीन कथनों में से दो कथन गलत हो गए, तीसरा कथन सही है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। अब आप जब आप एनएआरसीएल पर पढ़ाई करेंगे तो आपको इसमें कितने एआरसी हैं इसको पढ़ना होगा, एआरसी की समस्याएं क्या हैं। फिर आप यहां देखिए बैड बैंक, फिर एक संकल्पना है जिसे हम लोग पारा कहते हैं, पब्लिक एसेट रिहैबिलिटेशन एजेंसी, उसको पढ़ेंगे। अब इसके फलितार्थ भारतीय बैंकिंग व्यवस्था पर क्या पढ़ेंगे, क्या ये अच्छा है, क्या ये बुरा है। मलेशिया का धनहर्ता बैंक बहुत सफल हुआ, लेकिन भारत में एआरसी की संकल्पना क्यों नहीं सफल हो पाई उतनी। भारत और मलेशिया के अनुभवों में क्या अंतर है, इन सभी को आप पढ़ेंगे। और एआरसी बनते ही क्यों हैं? क्योंकि गैर निष्पादनीय परिसंपत्तियां जब बैंकों की बढ़ने लग जाती है तो उसके निष्पादन के लिए, एनपीए के को खत्म करने के लिए, कम करने के लिए एआरसी की आवश्यकता होती है। और यहां पर जब आप एनपीए पर करेंगे बात तो सबसे प्रमुख जो कानून है सरकार का, उसे सरफेसी कानून कहते हैं, जो 2002 में संसद द्वारा पारित किया गया। इसके प्रावधान आप कर पढ़ लेंगे। डेप्ट रिकवरी ट्राइब्यूनल को आपको पढ़ना होगा और सबसे लेटेस्ट जो सरकार ने एक कदम उठाया है जिसे हम IBC insolvency and bankruptcy code कहते हैं, उसको देखना पड़ेगा। तब आप इस प्रश्न को पूरे अच्छे तरीके से काम कर लिया है आपने, ऐसा माना जाएगा। अगला प्रश्न, विदेशी मुद्रा अनिवासी बैंक एफसीएनआरबी खाते के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब प्रश्न है यहां पर, एफसीएनआरबी खाते भारतीय अनिवासी भारतीयों और समुद्र पारीय निगमित निकायों दोनों द्वारा एक अधिकृत डीलर के पास खोले जा सकते हैं। यह कथन सही है। एफसीएनआरबी अकाउंट क्या होता है? तो बी से पहले ए आता है, तो आपको देखना होगा कि एफसीएनआरए खाता 1975 में आरबीआई ने शुरू किया और उन्नीस सौ तिरानवे में इसे समाप्त कर दिया और इसकी जगह पर एफसीएनआरबी खातों की शुरुआत हुई। और जब आप अप्रवासी भारतीयों के खातों की बात करते हैं तो उसमें दो और खाते हैं, एनआरई अकाउंट और एनआरओ अकाउंट। अगर कोई अनिवासी भारतीय विदेशों से प्राप्त आय को रखना चाहता है किसी भारतीय बैंक में, मान लीजिए विदेशों में उसने निवेश किया हो, विदेशों से कोई उसे आय प्राप्त हो रही हो, अगर उस आय को भारतीय बैंकों में रखना चाहता है तो वह भारतीय बैंकों में अपना खाता खुलवा सकता है। उसे कहते हैं NRE account, non resident external account. लेकिन इसका उल्टा, अगर कोई अप्रवासी भारतीय विदेश में है और भारत में उसकी जमीन है, भारत में मकान उसने किराए पर दे रखा है, भारत से प्राप्त आय को विदेशी बैंक में रखना चाहता है, विदेश ले जाने के लिए रखना चाहता है, तो उसे हम एनआरओ अकाउंट कहेंगे। तो एफसीएनआरबी अकाउंट और एनआरई अकाउंट लगभग एक जैसे हो जाएंगे। दोनों ही खातों में अप्रवासी भारतीय भारतीय बैंकों में खाता खुलवाते हैं जिसमें विदेशों से प्राप्त होने वाली आय रखी जाती है। तब दोनों में अंतर क्या है? एफसी एनआरबी अकाउंट में केवल सावधि खाता ही खुल सकता है, यानी इसमें बचत खाता, चालू खाता नहीं खुल सकता। एनआरई अकाउंट में सब खुल सकता है। दूसरी बात, एफसी एनआरबी अकाउंट जो होगा उसमें जो आय होगी, जो पैसा जमा होगा, मूलधन और ब्याज दोनों कर मुक्त होंगे। लेकिन एनआरई अकाउंट में जो पैसा जमा है या उस पर जो ब्याज मिला वो कर मुक्त नहीं होते। तो एक अतिरिक्त सूचना भी आपको देख लेनी है कि एफसी एनआरबी अकाउंट की चर्चा हुई है तो इसके साथ साथ अप्रवासी भारतीय और कितने प्रकार के खाते भारतीय बैंकों में खुलवा सकते हैं। तो दो खाते खुलवा सकते हैं, एनआरई खाता और दूसरा एनआरओ खाता। और मैंने आपको दो अंतर बताया एफसी एनआरबी अकाउंट में और एनआरई अकाउंट में। तो पहला जो कथन है वह सही कथन है। दूसरा, एफसी एनआरबी खातों में धनराशि के प्रत्यावर्तन अनुमति होती है, यानी उसे हम बाहर भेज सकते हैं, कथन सही है। और तीसरा है, इन खातों में जमा राशि भारत के बकाया विदेशी ऋण में शामिल नहीं होती। नहीं गल, शब्द गलत है, शामिल होती है। इसलिए इस प्रश्न में आप देखते हैं केवल पहला और दूसरा कथन सत्य है। आंसर होगा बी फॉर बॉम्बे, केवल एक और केवल दो। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्निहित मुद्रास्फीति या बिल्ट इन इन्फ्लेशन को संदर्भित करता है? मैंने आपको कल की कक्षा में भी कहा था कि जहां भी अर्थव्यवस्था में पारिभाषिक शब्द आपको मिले वहां आप अंग्रेजी के शब्दों को जरूर देख लें, क्योंकि प्रायः उसका अनुवाद अलग-अलग होता है और आपको समझने में सुविधा हो। तो इस प्रश्न में बिल्ट इन इन्फ्लेशन पर पूछा गया है। पहला, बाह्य कारकों के कारण उत्पन्न मुद्रास्फीति गलत है। सरकारी नीतियों में परिवर्तनों के कारण उत्पन्न मुद्रास्फीति यह भी गलत है। और चौथा, वित्तीय बाजारों में सट्टा गतिविधियों के कारण उत्पन्न मुद्रास्फीति गलत है। क्योंकि बिल्ट इन मुद्रास्फीति, इसका अर्थ ही होता है मजदूरी बढ़ रही है और कीमतें भी बढ़ रही हैं। कीमतों के बढ़ने से मजदूरी फिर बढ़ी तो कीमतें और बढ़ेंगी, फिर मजदूरी बढ़ी, फिर कीमतें बढ़ेंगी। अर्थात इसे हम लोग कहते हैं मजदूरी या वेतन और कीमत सर्पिल, वेज प्राइस स्पाइरल। तो इसलिए इसका उत्तर होगा सी, तीसरा विकल्प सही है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक, दूसरा, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, तीसरा, शहरी सहकारी बैंक, चौथा, लघु वित्त बैंक, पांचवा, स्थानीय क्षेत्र के बैंक। उपर्युक्त में से कितने बैंक भारतीय रिजर्व बैंक के ई कुबेर प्लेटफॉर्म के माध्यम से प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्रक ऋण प्रमाण पत्र, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग सर्टिफिकेट के व्यापार में भाग लेने के लिए पात्र हैं? तो इसका आंसर होगा सभी। प्रश्न लग रहा है बिल्कुल सरल, लेकिन आपको देखना होगा कि प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्रक ऋण प्रमाण पत्र, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग सर्टिफिकेट क्या होता है। सबसे हम लोग देखते हैं कि उन्नीस सौ सड़सठ में राष्ट्रीय औद्योगिक परिषद की बैठक में पीएसएल पर सहमति बनी, प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्रक ऋण पर सहमति बनी, क्योंकि उन्नीस सौ छियासठ में और उन्नीस सौ सड़सठ में भारत में बहुत बड़ा सूखा अकाल पड़ा था। इसलिए कृषि क्षेत्र को, लघु व कुटीर क्षेत्रों को और समाज के ऐसे वर्गों को जिन पर अकाल का बहुत बुरा प्रभाव पड़ा था, उन्हें सहायता प्रदान करने के लिए उन्नीस सौ सड़सठ से पीएसएल की संकल्पना की गई और बैंकों को यह निर्देश दिया गया कि वो जितना भी ऋण देते हैं उसका दस प्रतिशत इन क्षेत्रों को करेंगे। और कौन-कौन से क्षेत्र पीएसएल के अंतर्गत आते हैं, सरकार समय-समय पर इसकी सूची में संवर्धन करती है, परिमार्जन करती है, नए क्षेत्रों को इसमें डालती है जो सरकार की नजर में लगता है कि इन क्षेत्रों को सहायता की आवश्यकता है। इसी को उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में बढ़ाकर चालीस प्रतिशत कर दिया गया, यानी बैंक जो कुल ऋण देंगे अपने यहां से उसका चालीस प्रतिशत इन क्षेत्रों को जाएगा, पीएसएल को जाएगा, यानी जो क्षेत्र उस सूची में शामिल हैं उनको जाएगा।
लेकिन आपको क्या यहां ध्यान रखना है कि प्राथमिकता प्राप्त प्राप्त क्षेत्र को जो ऋण दिया जाएगा, क्या उसे सस्ते ब्याज दर पर ऋण दिया जाएगा? ध्यान से समझेंगे आप, इस पर कोई चर्चा नहीं है। यानी 40% ऋण पीएसएल को दिए जाएंगे, लेकिन क्या ब्याज दरों में रियायत दी जाएगी, क्या ब्याज दर कम किए जाएंगे, ऐसा कोई आदेश बैंकों को नहीं है। यानी अगर आपको ऐसे पूछ दिया जाए कि जो क्षेत्र पीएसएल में शामिल होते हैं उन्हें रियायती दरों पर ऋण मिलता है, तो आपका कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि दरों के संबंध में पीएसएल कुछ नहीं कहता। बैंक चाहे तो सामान्य दर वसूल कर सकते। लेकिन अब प्रश्न यहां क्या है कि 40% ऋण तो देना है आपको। मान लीजिए कोई बैंक अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाया, तो वह ऐसे बैंक से प्रमाण पत्र खरीदता है जिसने लक्ष्य से लक्ष्य से ज्यादा प्राप्त कर लिया है। आप समझ पा रहे हैं मेरी बात कि अगर कोई बैंक 40 की जगह 50-60% ऋण पीएसएल को दे देता है तो 20% ज्यादा हो गया। इस अतिरिक्त पीएसएल को वह बेच सकता है किसी ऐसे बैंक को जो पीएसएल का लक्ष्य प्राप्त नहीं कर पाया। इसे ही हम लोग पीएसएल प्रमाण पत्र कहते हैं। लेकिन फिर यहां ध्यान क्या रखना है कि मान लीजिए अगर कोई भी बैंक पीएसएल के लक्ष्य को प्राप्त न कर पाए तो, तो वैसी स्थिति में 1996 में एक कोष बनाया गया जिसे हम लोग कहते हैं ग्रामीण आधारभूत संरचना विकास कोष, जिसे 1996 में कहां बनाया गया? नाबार्ड में। नाबार्ड के अंतर्गत यह कोष काम करता है। अगर कोई भी बैंक अपने लक्ष्य को प्राप्त न कर पाए तो उसे इस कोष में योगदान करना होता है। अब इसमें आपको देखना क्या-क्या होगा अपने से कि, कि कौन-कौन से क्षेत्र पीएसएल में शामिल है, कौन-कौन से शामिल नहीं है। बाकी बातें मैंने आपको बता दी। अगला प्रश्न, वित्त के संदर्भ में कुल व्यय अनुपात, टोटल एक्सपेंस रेशियो पद का तात्पर्य है, पहला, उत्पाद की एक इकाई का उत्पादन करने के लिए आवश्यक पूंजी की मात्रा, इसे हम लोग आईकॉर कहते हैं, वृद्धिमान पूंजी उत्पाद अनुपात कहते हैं। तो ये विकल्प गलत हो गया। दूसरा, किसी कंपनी के एक शेयर के स्थान पर दूसरी कंपनी के एक शेयर को चुनने से होने वाले संभावित लाभ की हानि, इसे हम लोग हेजिंग कहते हैं। तो दूसरा विकल्प भी गलत है। तीसरा विकल्प, म्यूचुअल फंड के प्रबंधन और संचालन से जुड़ी कुल लागत, ये सही है क्योंकि प्रश्न है एक्सपेंस रेशियो, कुल व्यय अनुपात। टोटल एक्सपेंस रेशियो से निवेशकों को यह फायदा होता है कि कौन सा म्यूचुअल फंड सस्ता है। अगर किसी फंड को प्रबंधन करने में ही ज्यादा खर्च लग रहा हो तो उसका प्रीमियम महंगा होगा, उसकी किश्तें महंगी होंगी और लाभ थोड़ा कम होगा। इसलिए निवेशकों को फायदा हो या जो जानकार निवेशक होते हैं वह निवेश के पहले किसी भी म्यूचुअल फंड का कुल व्यय अनुपात निकालते हैं। तो इसका उत्तर सी यानी तीसरा विकल्प हो जाएगा। और चौथा विकल्प है किसी बैंक की जोखिम भारित परिसंपत्तियों और वर्तमान देनदारियों के संदर्भ संबंध में उसकी पूंजी का अनुपात, एकदम गलत। तो टोटल एक्सपेंस रेशियो के संदर्भ में यह तीसरा विकल्प सही होगा, म्यूचुअल फंड के प्रबंधन और संचालन से जुड़ी कुल लागत। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है बॉन्ड के मूल्य और बॉन्ड यील्ड के बीच व्युत्क्रमानुपाती संबंध होता है। बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर बॉन्ड की प्राइस बढ़ेगी तो बॉन्ड का यील्ड कम होगा। यील्ड मतलब जो वास्तविक मूल्य आपको प्राप्त होता है। जैसे अगर मैं एक उदाहरण से आपको बताऊं तो मान लीजिए बैंक ने एक बॉन्ड जारी किया सौ रुपए का, उसे खरीदा ए ने और बैंक ने कहा कि मैं आपको दस प्रतिशत ब्याज दूंगा। इस दस प्रतिशत ब्याज को हम बोलेंगे कूपन दर।
ए सौ रुपया बैंक को दे देगा और बैंक से बॉन्ड खरीद लेगा, जिस बॉन्ड पर बैंक ने वायदा किया है कि वह उसे दस प्रतिशत का ब्याज देगा। अब मान लीजिए ए उस बॉन्ड को एक सौ बीस रुपए में बी को बेच देता है, तो अब बैंक का स्वामी कौन है? बी है बैंक का स्वामी, बॉन्ड का स्वामी। बॉन्ड का जो ओनरशिप है अब बी के पास चला गया और बैंक बी को कितना देगी? दस प्रतिशत, यानी बैंक बी को दस रुपया देगी, क्योंकि यही वायदा तो बैंक ने किया था, सौ रुपए दीजिए मैं आपको दस रुपए दूंगा। अब देखिए बी ने उस बॉन्ड को बढ़े हुए मूल्य पर खरीदा एक सौ बीस पर, तो उसे कितना प्राप्त हुआ? दस रुपया, जो दस प्रतिशत से कम है। अर्थात अगर बॉन्ड का मूल्य बढ़ेगा तो यील्ड कम होगा। बी को जो मिला वास्तव में उसे हम लोग यील्ड कहते हैं। उम्मीद है मैं स्पष्ट कर पाया। तो इसलिए पहला सही है। दूसरा, बॉन्ड यील्ड और ब्याज दरों के बीच व्युत्क्रमानुपाती संबंध होता है, बिल्कुल सही, क्योंकि अगर ब्याज दर बढ़ेगा तो यील्ड कम होगा। इसी फॉर्मूले को आप लगाएंगे तो यह कथन भी सही है। और यही वजह थी कि अमेरिका में 2022-23 में आपने सुना होगा सिलिकॉन वैली बैंक, इसके कोलैप्स होने की वजह यही थी, क्योंकि बाजार में ब्याज दर बढ़ने लगे तो बॉन्ड का यील्ड कम होगा, क्योंकि बॉन्ड को बहुत सस्ते दर पर बेच-, बेचना पड़ जाएगा। तीसरा, ब्याज दरों और बॉन्ड के मूल्य के बीच व्युत्क्रमानुपाती संबंध होता है, बिल्कुल सही, क्योंकि ब्याज दर बढ़ेगा तो हमें बॉन्ड का मूल्य भी कम करना होगा, अदरवाइज अन्यथा क्या हो जाएगा, लोग नया बॉन्ड खरीद लेंगे, मुझसे बॉन्ड क्यों खरीदेंगे। अगर मैं सौ रुपए का बॉन्ड दे रहा हूं किसी को और मुझे बैंक ने दस रु-, दस परसेंट का प्रॉमिस किया है, लेकिन अगर बाजार में ब्याज दर बढ़ जाए, मान लीजिए पंद्रह परसेंट हो जाए, तो मेरे दस परसेंट वाले बॉन्ड को मुझसे कौन खरीदेगा? क्योंकि निवेशक नया बॉन्ड खरीद लेंगे बैंक से, क्योंकि उन्हें पंद्रह परसेंट मिलेगा। तो मुझे भी अपने बॉन्ड का मूल्य कम करना होगा, तभी मैं बेच पाऊंगा। इसलिए इसमें सभी तीनों विकल्प, अ, कथन सही हैं, इसका आंसर सी होगा। बॉन्ड का मूल्य और बॉन्ड का यील्ड बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है सिविल सर्विसेज का, जो आपको समझना चाहिए और, और ध्यान से आपको पढ़ लेना चाहिए। अगला, श्रम बाजार में जॉब पोलराइजेशन की अवधारणा किससे संबंधित है? पहला, उच्च कौशल और निम्न कौशल वाली नौकरियों में समकालिक वृद्धि के साथ साथ मध्यम कौशल वाली नौकरियों में गिरावट। बिल्कुल सही, ये प्रश्न सही है, ये विकल्प सही है। दूसरा, सभी कौशल स्तरों पर नौकरी के अवसरों के समान अवसर, गलत। निम्न कौशल वाली नौकरियों के उन्मूलन और उच्च कौशल वाली नौकरियों के विस्तार से, यह भी गलत है। श्रम बाजार में रोजगार की चक्रीय प्रकृति से, तो इसे हम चक्रीय बेरोजगारी कहते हैं, यह विकल्प भी गलत है। जॉब पोलराइजेशन में क्या होता है, मिडिल स्किल, जो लोग अकुशल भी नहीं है और बहुत अधिक कुशल भी नहीं है, ऐसे लोगों के लिए रोजगार के अवसर कम होते हैं। और उच्च स्किल, उच्च, उच्च कुशलता जिनके पास है या जो बिल्कुल ही अकुशल है, निम्न कुशल, उनके लिए रोजगार के अवसर ज्यादा उपलब्ध होते हैं। इसलिए इसका उत्तर ए होगा। इसी घटना को जॉब पोलराइजेशन कहते हैं। अगला हम लोग पहुंचते हैं इन्वर्टेड, इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, इसके तहत तैयार माल पर उच्च आयात शुल्क जबकि मध्यवर्ती माल पर निम्न आयात शुल्क आरोपित किया जाता है। और दूसरा, इसका घरेलू विनिर्माण उद्योग पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अब सबसे पहले आप इसके उत्तर को समझने के लिए इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर है क्या, तो आप देखते हैं इस पर। इन्वर्टेड ड्यूटी मतलब सामान्य ड्यूटी क्या होता है, सामान्य शुल्क। तो आप देखते हैं सामान्य शुल्क में विदेशों से जो माल आ रहा है, जो सामान आता है, उसको हम रोकना चाहते हैं ताकि हमारे घरेलू उद्योग आगे बढ़े। तो विदेशों से आयातित वस्तुओं पर उच्च कस्टम्स ड्यूटी लगेगा। लेकिन नुकसान देखिए इसमें क्या हो रहा है। इन, उन, अगर आप इन्वर्ट इसको कर देंगे, उल्टा कर देंगे, तो उल्टा होने से क्या होगा कि जो बना बनाया, जब आप कहेंगे आ, उत्पाद पर शुल्क आपने कम लगाया, लेकिन मध्यवर्ती, मध्यवर्ती मतलब जिनके सहयोग से उत्पाद बन रहा है, जिनके सहयोग से उत्पाद बन रहा है, इस पर आपने उच्च लगा दिया। अभी अगर आप भारत के बाजार में देखिए तो आपको चीन से आने वाले उत्पाद बहुत मिलेंगे, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट उत्पाद को मंगाते हैं चीन से तो सस्ता पड़ जा रहा है, लेकिन अगर हम चीन से कच्चा माल मंगाएँ, फिर हम उस कच्चे माल से अपने देश में फाइनल उत्पाद तैयार करें तो उस पर आप हमसे ले रहे हैं ज्यादा उत्पाद शुल्क। तो इसका नुकसान हमेशा घरेलू उद्योग पर पड़ेगा। और भारत का जो सीमा शुल्क की संरचना है, कई औद्योगिक संगठनों ने इसकी शिकायत सरकार से की है कि इन्वर्टेड कस्टम्स ड्यूटी का बुरा प्रभाव भारत के घरेलू उद्योग पर लग रहा है, क्योंकि विदेशों से उत्पाद मंगाना सस्ता हो रहा है, क्योंकि उस पर आप क्या कर रहे हैं, निम्न आयात शुल्क लगा रहे हैं। जबकि अगर हम विदेशों से कारक को मंगवाएँ, मध्यवर्ती वस्तुओं को मनवाएं, मंगवाएँ, तो उस पर हमसे आप ज्यादा शुल्क ले रहे हैं। तो मैं विदेशों से मध्यवर्ती वस्तुएँ क्यों मंगवाऊं, मैं सीधा ही उत्पाद क्यों ना मंगवा लूँ? उत्पाद मंगवाकर मैं उसे ही भारत में ट्रेडिंग कर दूँगा। इसलिए भारत में ट्रेडर्स ज्यादा मिलेंगे, उद्योगपति कम मिलेंगे, क्योंकि कच्चे माल पर जो हम सीमा शुल्क लगाते हैं वो उच्च होता है। अर्थात जो पहला कथन है वह सामान्य ड्यूटी स्ट्रक्चर का कथन है, इन्वर्टेड ड्यूटी में इसका एकदम उल्टा हो जाएगा कि उत्पादित फाइनल उत्पाद पर निम्न शुल्क लगा रहे हैं आप और मध्यवर्ती उत्पाद पर उच्च शुल्क लगा रहे हैं आप। इसलिए भारतीय व्यापारी चीन से तैयार उत्पाद को ही मंगवा लेते हैं, वो उन्हें सस्ता पड़ता है। और अगर हम मध्यवर्ती उत्पाद को मंगवाएँ और फिर उसे अपने देश में बना बनाएँ तो उस पर शुल्क ज्यादा हो जाता है। तो इन्वर्टेड कस्टम्स ड्यूटी में पहला कथन गलत है, दूसरा कथन सही है, क्योंकि पहले कथन में जो कहा गया है वह सामान्य ड्यूटी स्ट्रक्चर के बारे में है, जबकि प्रश्न इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर के बारे में है। इसलिए हमारे देश में चीन के बने हुए उत्पाद बहुलता में पाए जाते हैं, क्योंकि उत्पाद को मंगवाना सस्ता है, जबकि मध्यवर्ती वस्तु को मंगवाकर घर में उत्पाद तैयार करना महँगा हो जाता है।
इसकी शिकायत भारत सरकार से कई बार की गई है और सरकार इस पर विचार भी कर रही है। तो इस प्रश्न में हमने देखा इसका उत्तर है बी फॉर बॉम्बे, केवल दो। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तिगत आय में शामिल नहीं है? पहला, निगम कर शामिल नहीं होगा, निगम कर शामिल नहीं होगा। दूसरा, निजी कॉरपोरेट क्षेत्र की बचत शामिल नहीं होगी, क्योंकि प्रश्न है यहां पर पर्सनल इनकम, व्यक्तिगत आय। एकदम सीधा प्रश्न है, अगर आपने आयकर की गणना पढ़ी होगी भारतीय अर्थव्यवस्था में लोकवित्त अध्याय के अंतर्गत, आय अंतरण मतलब इनकम ट्रांसफर इसमें शामिल होता है, इसलिए इसका उत्तर ए होगा, क्योंकि जितनी भी आय जनरेट होगी, मान लीजिए राष्ट्रीय आय है, पहले देश की आय होगी, जो भी देश में उत्पन्न हुआ उसमें से आप क्या माइनस करेंगे? अवितरित लाभ जो कंपनियों ने अपने पास रख लिया, जिसे कंपनियों ने शेयरधारकों के बीच नहीं भेजा, भे, नहीं बांटा। फिर उसमें आप क्या करेंगे? निगम कर घटाएंगे, क्योंकि ये तो सरकार के पास चला गया। आप ये देखिए, निजी कॉरपोरेट क्षेत्र की बचत वो तो उनके पास रह गई ना, ये व्यक्तिगत आय में शामिल तो कैसे हो जाएगा? एक कंपनी ने 100 करोड़ का काम किया, उसमें से 20 करोड़ कंपनी का प्रॉफिट, तो वो कंपनी के पास रह गया, वो व्यक्तियों में नहीं बटा। तो अवितरित लाभ या निजी कॉरपोरेट क्षेत्र की बचत तथा जो टैक्स उन्होंने उस कंपनी ने सरकार को दिया वो भी व्यक्तियों के पास नहीं पहुंचा, तो ये दोनों इसमें शामिल नहीं होंगे। उसके बाद जो बचता है उसे हम शामिल करते हैं, इसलिए इसका उत्तर होगा ए, केवल एक और केवल दो। अगला प्रश्न, अर्थशास्त्र के संदर्भ में सीमांत उत्पादकता का सिद्धांत उत्पादन के निम्नलिखित चार कारकों में से किससे संबंधित है? श्रम, भूमि, पूंजी, उद्यम। तो सबसे पहले तो ध्यान रखेंगे कि ये चार कारक जो हैं क्या हैं?
प्राथमिक कारक हैं जिनके बिना किसी भी प्रकार का उत्पादन संभव ही नहीं। अब सीमांत उत्पादकता का मतलब क्या होता है? सीमांत मतलब एक अतिरिक्त, मान लीजिए अतिरिक्त पूंजी से उत्पादकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो सीमांत उत्पादकता यह बताता है कि किसी भी वस्तु के अतिरिक्त इकाई से सीमांत उपयोगिता, किसी भी वस्तु के अतिरिक्त उपभोग से कितनी उपयोगिता मिलेगी। एक इकाई अतिरिक्त, उसे हम सीमांत कहते हैं, मार्जिनल कहते हैं। और इन चार प्राथमिक कारकों में से पूंजी ही एकमात्र ऐसा कारक है जो अन्य तीनों कारकों को प्रभावित करता है। तो आपको समझ में आया होगा कि मैं इसका कौन सा उत्तर देने वाला हूं। सीमांत उत्पादकता का मत सीधा संबंध पूंजी के साथ है, क्योंकि श्रम हो, भूमि हो या उद्यमी हो, ये तीनों चलायमान पूंजी से होंगे। और एक उद्योगपति यह देखता है कि मैं अगर अतिरिक्त पूंजी का निवेश कर रहा हूं तो उसका कितना प्रभाव उत्पादकता पर पड़ रहा है, श्रम कितना बढ़ रहा है, भूमि कितनी बढ़ेगी, उद्यमी कितने बढ़ेंगे। तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वह पूंजी है, क्योंकि सीमांत उत्पादकता का प्रत्यक्ष संबंध पूंजी के साथ है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा प्रभाव, कौन सा आधार प्रभाव या बेस इफेक्ट पद का सर्वोत्तम वर्णन करता है? पहला, यह मुद्रास्फीति में वर्तमान में होने वाले परिवर्तन के लिए पिछले वर्ष में हुए मूल्य परिवर्तन के योगदान को संदर्भित करता है। बिल्कुल सही। अर्थात आज 3 जून है, 3 जून की मुद्रास्फीति, 3 जून 2024 की मुद्रास्फीति जब 3 जून 2023 की मुद्रास्फीति के साथ संदर्भित की जाएगी, उसे ही हम बेस इफेक्ट कहते हैं। तो ये सीधा सा प्रश्न है, इसका उत्तर ए है। ये दूसरा, तीसरा और चौथा विकल्प गलत है। अगला आप देखिए, तरलता पाश या लिक्विडिटी ट्रैप के दौरान पारंपरिक मौद्रिक नीति अप्रभावी होने पर क्या कदम उठाया जा सकता है? तो पहले तरलता पाश किसे कहते हैं? लिक्विडिटी ट्रैप।
इसका मतलब जब सभी बचत कर रहे हों। व्यक्तिगत बचत अर्थव्यवस्था के लिए बढ़िया माना जाता है, लेकिन अगर वही व्यक्तिगत बचत सामूहिक बचत हो जाए तो अर्थव्यवस्था गिर सकती है या गिर जाती है, क्योंकि अगर सभी लोग बचत करेंगे तो बाजार में मांग कौन करेगा? जिन वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन हुआ है उसे खरीदेगा कौन? तो लिक्विडिटी ट्रैप एक अर्थव्यवस्था के लिए बड़ी ही विकट और बुरी अवस्था है, क्योंकि निवेशक भी बचत कर रहे हैं, उत्पादक भी बचत कर रहे हैं, उपभोक्ता भी बचत कर रहा है, तो कोई भी आर्थिक गतिविधि चल ही नहीं पाएगी। इसे हम लिक्विडिटी ट्रैप कहते हैं और इसी के लिए एक और शब्द है जिसे हम लोग डॉक्ट्रिन ऑफ थ्रिफ्ट कहते हैं। सब लोग जब बचत करें वह गलत है। तो प्रश्न पर आते हैं फिर से हम लोग। तरलता पाश के दौरान पारंपरिक मौद्रिक नीति अप्रभावी होने पर क्या कदम उठाया जा सकता है जब सब लोग बचत कर रहे हों? ये एकदम सीधा सा प्रश्न है। तो एक ही संस्था, एक ही इकाई ऐसी है जो इस तरलता पाश से हमें बाहर निकाल सकती है, वो है सरकारी व्यय में वृद्धि। आपको और किसी विकल्प को देखना ही नहीं है, क्योंकि सब लोग बचत कर रहे हैं। आरबीआई अपनी मौद्रिक नीति में कितना भी परिवर्तन कर ले वह प्रभावी नहीं हो पाएगा। तो ऐसी स्थिति में एक ही संस्था ऐसी बचती है जो स्वयं अगर खर्च करना शुरू करे तो अर्थव्यवस्था पुनः पटरी पर आ सकती है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बी, सरकारी व्यय में वृद्धि करना, क्योंकि जो पहला विकल्प है ब्याज दरों को कम करना, वो पहले से ही कम होता है, क्योंकि केंद्रीय बैंक पहले से ही ब्याज दरों को कम किए हुए है। सरकारी बॉन्ड का विक्रय करना ये भी प्रभावी नहीं होगा, क्योंकि बैंकों के पास तरलता की कमी होगी इससे। और चौथा, पूंजी नियंत्रण लागू करना, ये तो बिल्कुल इसका उल्टा हो जाएगा। जहाँ हम चाहते हैं कि पूंजी को हम डालें अर्थव्यवस्था में, अगर हम उसे नियंत्रित करने लगेंगे तो उसका हमें नुकसान ही होगा।
अगला प्रश्न, टैक्स इंस्पेक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स कार्यक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये बिल्कुल सही प्रश्न है और आप यहां देखेंगे कि यह क्यों चर्चा में आया था, क्योंकि सेंट लूसिया एक प्रायद्वीपीय देश है और भारत सरकार इस सेंट लूसिया की सरकार के साथ सहयोग कर रही है ताकि एक वहां पर प्रभावी टैक्स या कर प्रशासन स्थापित किया जा सके। पहला कथन, यह पहल विकासशील देशों के कर प्रशासन के साथ कर लेखा परीक्षा ज्ञान और कौशल साझा करने में सक्षम बनाती है। सही विकल्प है, सही कथन है। दूसरा, यह आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की एक संयुक्त पहल है। बिल्कुल सही। और इसी कार्यक्रम के अंतर्गत भारत सेंट लूसिया के साथ वहां एक प्रभावी कर प्रशासन स्थापित करने में सहयोग कर रहा है, इसलिए इसका उत्तर होगा पहला और दूसरा दोनों कथन सही है, सी विकल्प इसका होगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी प्रत्यक्ष करों की विशेषताएं होती हैं? पहला, ये स्वभाव से प्रगतिशील होते हैं, बिल्कुल सही। अप्रत्यक्ष कर प्रतिगामी होते हैं। प्रगतिशील का क्या मतलब है? ऐसी कर व्यवस्था जिसमें आय बढ़ने के साथ साथ कर दायित्व भी बढ़ता जाए, उसे प्रगतिशील कर व्यवस्था कहते हैं। अगर आप आयकर, निगम कर आदि की संरचना को देखें तो आप देखते हैं कि आयकर की शुरुआत जीरो से होती है और जैसे जैसे आपकी आय बढ़ती है वैसे वैसे सरकार आपके कर दायित्व में भी वृद्धि करती है। तो पहले आप ढाई परसेंट पे जाते हैं, पांच परसेंट पे जाते हैं, दस परसेंट पे जाते हैं। जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे टैक्स लायबिलिटी भी आपकी बढ़ेगी। यह प्रगतिशील कर व्यवस्था की विशेषता बताई जाती है। तो पहला कथन भी सही है। दूसरा, ये कर दरों की गणना में बाह्यताओं के प्रभाव को ध्यान में रखते हैं। नहीं, बाह्यता मतलब एक्सटर्नैलिटी, एक्सटर्नैलिटी मतलब दो पक्षों के कार्य से तीसरे पक्षों पर क्या प्रभाव पड़ा, इसकी गणना ही बाह्यता की गणना कही जाती है। जैसे अगर आप देखेंगे एक शराब उत्पादक है, शराब का उत्पादन कर वह लाभ अर्जित करता है, एक पक्ष हुआ। दूसरा पक्ष शराब पीने वाले लोग हैं, जो शराब पीकर उन्हें एक संतुष्टि मिलती है। दो पक्षों के कार्यक्रम से तीसरा पक्ष समाज है, बच्चे हैं, महिलाएं हैं, उन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो चूंकि उन पर निषेधात्मक प्रभाव पड़ता है, इसलिए सरकार शराब पर, सिगरेट पर, पान तंबाकू पर अधिक करारोपण करती है। लेकिन यह प्रत्यक्ष कर नहीं होता, यह अप्रत्यक्ष कर होता है। ध्यान से समझें आप इस बात को। शराब जब आप खरीदने जाते हैं, जब आप सिगरेट के का डब्बा खरीदने जाते हैं, तो आपको ज्यादा महंगा मिलता है, लेकिन वो इनडायरेक्ट टैक्स है, वो डायरेक्ट टैक्स नहीं है। इसलिए दूसरा कथन गलत हो गया। अगर यहां यह लिखा रहता कि अप्रत्यक्ष कर बाह्यताओं के प्रभाव को ध्यान में रखते हैं, तब सही हो जाता, लेकिन चूंकि प्रश्न प्रत्यक्ष करों से संबंधित है तो यह कथन गलत है। तीसरा, ये मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए एक साधन के रूप में कार्य करते हैं, बिल्कुल सही, क्योंकि प्रत्यक्ष कर अगर बढ़ा दिया जाए तो उसका सीधा प्रभाव आपके पॉकेट में पड़े रुपए पर पड़ता है। अगर आपको ज्यादा कर देना पड़ेगा सरकार को, तो आपके व्यय करने की क्षमता कम होगी, खर्च करने की क्षमता कम होगी, अर्थात बाजार में वस्तुओं और सेवाओं के मांग में कमी आएगी और इसका सकारात्मक प्रभाव मुद्रास्फीति को नियंत्रण करने में होगा। इसलिए पहला और तीसरा कथन सही है, इसका उत्तर होगा सी। तो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष करों की विशेषताओं को आपको ध्यान से रखना है। अगला, यदि बाजार में कुछ उत्पादों की अतिरिक्त मांग होती है, कुछ उत्पादों की, शब्दों पर गौर करें, जिसके कारण उनकी कीमतों में वृद्धि होती है, तो केंद्रीय बैंक डाउन पेमेंट की राशि बढ़ा सकता है और ऐसे ऋणों के पुनर्भुगतान के लिए किश्तों की संख्या कम कर सकता है। मुद्रास्फीति के नियंत्रण हेतु केंद्रीय बैंक का यह तंत्र संभवतः मौद्रिक नीति के तहत निम्नलिखित में से किस गुणात्मक विधि के उपयोग को दर्शाता है? तो यहां आप सीधा आंसर है बच्चों, पहला है साख की राशनिंग, ये नहीं होगा। साख की राशनिंग में आरबीआई बैंकों के द्वारा दिए जाने वाले ऋण की मात्रा को नियंत्रित करता है। तो साख की राशनिंग आरबीआई और बैंकों के बीच का मामला है। दूसरा मार्जिन रिक्वायरमेंट, यह भी गलत है, क्योंकि मार्जिन रिक्वायरमेंट हमेशा बड़े ऋणों के संबंध में होता है। यहां है कुछ उत्पाद, तीसरा, डायरेक्ट एक्शन, प्रत्यक्ष कार्रवाई, ये भी नहीं है, क्योंकि प्रत्यक्ष कार्रवाई भी आरबीआई और बैंकों के बीच का मामला है। जब कोई बैंक लगातार आरबीआई के निर्देशों की अवहेलना करते हों तो ऐसे बैंकों पर आरबीआई प्रत्यक्ष कार्रवाई करती है, उसका इस पैराग्राफ से कोई संबंध नहीं है। इसलिए उत्तर होगा उपभोक्ता साख विनिमय विनियम विन, विनियमन, रेगुलेशन ऑफ कंज्यूमर क्रेडिट। उत्पादों की बात हो रही है, आंसर डी होगा, मतलब किसी एक उत्पाद की बात नहीं हो रही। और इस प्रश्न में आपको गुणात्मक विधि की बात है, तो आपको परिमाणात्मक या मात्रात्मक विधियाँ कौन-कौन सी हैं वो भी देख लेना होगा। कुल पाँच गुणात्मक विधियाँ हैं और चार मात्रात्मक विधियाँ हैं, इसे आप अपने रिवीजन के दौरान देख लेंगे। अगला प्रश्न है, बैंकों के संदर्भ में प्रावधान कवरेज अनुपात की गणना की जाती है। अब प्रावधान क्या होते हैं? प्रावधान कवरेज, अगर आप इस संकल्पना को जानते हैं तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा इस प्रश्न को समझना। जैसे ही कोई बैंक कोई ऋण देता है, वैसे ही बैंक अपने लाभ में से कुछ मात्रा अलग कर उस बैंक उस खाते में डाल देता है, और कितनी मात्रा बैंक अपने लाभ से निकालेगा और उस लोन की खाते में डालेगा, यह आरबीआई निर्धारित करती है। इसका उद्देश्य है कि अगर वह ऋण एनपीए बन जाए, अगर वह ऋण गैर निष्पादनीय परिसंपत्तियाँ बन जाए, तो बैंकों को भी कुछ नुकसान होना चाहिए, बैंकों को भी उसकी कुछ कीमत देनी चाहिए। इसलिए प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो, प्रोविजनिंग का मतलब होगा ऋण देने के साथ-साथ बैंक अपने लाभ से एक निश्चित मात्रा जो आरबीआई निर्धारित करती है निकालकर उस अकाउंट में रख देगी, और अगर वह ऋण वापस आ गया, अगर ऋण का पुनर्भुगतान हो गया, तो फिर बैंक का फायदा बैंक के पास। अब हम देखते हैं विकल्पों पर। बैड लोन के लिए बैंकों के प्रावधानों के कुल मूल्य को उसकी गैर निष्पादित परिसंपत्तियों के कुल मूल्य से विभाजित करके, एकदम सही है। दूसरा, बैंकों की पूंजी को उसकी कुल जोखिम भारित पूंजियों से विभाजित करके, यह प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो नहीं है, यह क्या है? कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, पूंजी पर्याप्तता अनुपात है। अगला, किसी बैंक के कुल, कुल ऋण को उसकी कुल जमा राशि से विभाजित करके, इसको एलडीआर कहते हैं, लोन डिपॉजिट रेशियो।
और चौथा, किसी बैंक के परिचालन व्यय को उसकी परिचालन आय से विभाजित करके हम इसे क्या कहते हैं? Cost to income ratio, CIR। अब यहां देखिए, इस प्रश्न में तीन और संकल्पनाएं आई। सीएआर भारत, भारतीय बैंकों के लिए कितना आवश्यक है? 9%। भारत के बाहर क्या है? 8%। सीएआर का निर्धारण कौन करता है? बसेल। कल भी मैंने कहा अभी बसेल 3 प्रचलन में है, विकसित राष्ट्रों में बसेल 4 भी प्रचलन में आ चुका है। फिर एलडीआर क्या है, सीआईआर क्या है, इस पर भी आपको अध्ययन करना होगा। प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो के संदर्भ में जो पहला विकल्प है वह सही है। अगला क्वेश्चन, विधिक इकाई पहचानकर्ता एक वैश्विक संदर्भ संख्या है जो एक क्षेत्राधिकार में वित्तीय लेन देन में संलग्न प्रत्येक विधिक संस्था अथवा इकाई की प्रविष्टि रूप से इकाई की विशिष्ट रूप से पहचान करता है। भारत में एलईआई जारी करने का अधिकार किसके पास है? यह आरबीआई जारी करती है और आरबीआई ने यह अधिकार दिया है clearing corporation of India limited को। और एलईआई के अंतर्गत अगर किसी प्रकार का संदेहास्पद विनिमय हो रहा हो, ट्रांजैक्शन हो रहा हो, उसकी पहचान की जाती है। यह एक बहुत बढ़िया इनिशिएटिव है, बहुत बढ़िया पहल है, जिसमें कि पैसा भेजने वाले और मुद्रा प्राप्त करने वाले दोनों की विशिष्ट पहचान होती है। यह 20 डिजिट का एक कोड होता है और आरबीआई ने इसकी, इसको जारी करने का अधिकार clearing corporation of India limited को दिया है। अगला प्रश्न, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में शैडो बैंकिंग से आप क्या समझते हैं? शैडो बैंकिंग के लिए एक दूसरा भी शब्द है, वो है नैरो बैंकिंग, जो नरसिम्हन समिति की सिफारिशों के आधार पर लाया गया। पहला विकल्प, यह एक अवैध विदेशी मुद्रा बाजार को गलत है। यह वास्तव में बैंक शाखा में जाए बिना ये ऑनलाइन बैंकिंग है।
यह भी गलत। तीसरा, यह ऐसे गैर बैंकिंग वित्तीय मध्यस्थों को संदर्भित करता है जो पारंपरिक वाणिज्यिक बैंकों के समान सेवाएं प्रदान करते हैं, बिल्कुल सही है। NBFC non banking finance companies इसके अंतर्गत आएंगे। और चौथा, यह उन बैंकों में क्रोनी कैपिटलिज्म को गलत। वास्तव में शैडो बैंकिंग की संकल्पना भारत में बैंकिंग विस्तार, बैंकिंग सेवाओं के विस्तार को ध्यान में रखकर की गई, क्योंकि अगर बैंकों को उनकी शाखाएं खोलने के लिए आप कहते हैं तो बैंकों को कुछ कॉस्ट बेयर करना पड़ेगा और इससे बैंकों पर एक अतिरिक्त दबाव आएगा। इसलिए नरसिम्हन समिति ने कहा कि हम एक नए बैंकिंग इकाई की स्थापना कर सकते हैं जो बैंक की तरह हो भी और बैंक की तरह नहीं भी हो। अब मैंने यह कहा कि जो बैंक की तरह हो भी और बैंक की तरह नहीं भी हो, तो एनबीएफसी और बैंक दोनों में क्या अंतर होता है, दोनों में क्या-क्या समानताएं हैं, भारत में कितने एनबीएफसी हैं, और 2022 में आरबीआई ने एनबीएफसी के नियमन के लिए एक फोर टीयर स्ट्रक्चर की घोषणा की, उसे आप पढ़ लेंगे। और सबसे हाल में आप देखेंगे कि टाटा ट्रस्ट और आरबीआई का क्या विवाद चल रहा है। यह विवाद भी एनबीएफसी की फोर टीयर स्ट्रक्चर को लेकर के, और क्यों टाटा सन्स के ऊपर यह दबाव है कि या तो वह शेयर बाजार में सूचीबद्ध हो, मैं टाटा ट्रस्ट की बात कर रहा हूं, टाटा की कंपनियों की बात नहीं कर रहा, तो टाटा ट्रस्ट को शेयर बाजार में जाना होगा। यह विवाद क्या है इसे आप देख लेंगे, तब शैडो बैंकिंग या नैरो बैंकिंग आपका पूरी तरह से स्पष्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत सरकार द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों की पुनर्खरीद का एक लाभ नहीं है, जो हानि है, लाभ नहीं है। पहला, यह सरकार को बकाया सरकारी प्रतिभूतियों की परिपक्वता तिथि को आगे बढ़ाने में मदद करती है, बिल्कुल सही, यह एक लाभ है। दूसरा, यह सरकारी प्रतिभूतियों के द्वितीयक बाजार की तरलता में सुधार करती है, यह एक लाभ है। चौथा, यह ठीक अगले वर्ष में सरकार की निश्चित आय वाली प्रतिभूतियों के पुनर्भुगतान संबंधी दबाव को कम करती है, यह भी लाभ है। जो लाभ नहीं है वो ये है, क्या है यह? यह चालू वर्ष में केंद्र सरकार के सकल राजकोषीय घाटे को कम करती है, कम नहीं करेगी, बढ़ा देगी।
क्योंकि जब सरकार अपने प्रतिभूतियों की पुनर्खरीद करती है, बायबैक करती है, तो उसके बदले सरकार को पैसा देना होगा। मान लीजिए सरकार ने प्रतिभूतियां जारी की, अब सरकार प्रतिभूति वापस ले रही है बैंकों से, तो बैंकों को पैसे, लाभ और मूलधन देगी ना, तो लाभ और मूलधन सरकार से जा रहा है, यानी उस वर्ष इसके फायदे हैं, लेकिन अगले वर्षों में। लेकिन जिस वर्ष यह पुनर्खरीद की जा रही है उस वर्ष सरकार का व्यय बढ़े, बढ़ेगा, इसलिए सकल राजकोषीय घाटा बढ़ेगा, घटेगा नहीं, चालू वर्ष की बात है। इसलिए इसका उत्तर सी होगा, तीसरा विकल्प। अगला, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक डेप्ट ओवरहैंग की स्थिति का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है? डेप्ट ओवरहैंग क्या है? जब आप जितना भी आय कर रहे हो, जितना भी पैसा कमा रहे हो, अगर वह सारा पैसा जो ऋण आपने लिया है उसके भुगतान में चला जाए, उसे हम डेप्ट ओवरहैंग कहते हैं। और जब डेप्ट ओवरहैंग बढ़ जाता है, जब आपकी आय, संपूर्ण आय भी आपके ऋणों को चुकाने में, उसका ब्याज देने में पर्याप्त नहीं होती, उसे हम डेप्ट ट्रैप कहते हैं। तो डेप्ट ट्रैप के पहले की अवस्था डेप्ट ओवरहैंग है, जब मेरी सभी, मेरी आमदनी का सभी जरिया, मेरी संपूर्ण आय मेरे द्वारा लिए गए ऋण को, ऋणों के भुगतान में ही चली जाती हो। इसलिए आप देखेंगे इसका उत्तर होगा बी, एक ऐसी स्थिति जिसमें समस्त मौजूदा आय कुल ऋणों की पुनः अदायगी करने में व्यय हो जाती है, इस स्थिति को हम लोग डेप्ट ओवरहैंग कहते हैं। पहला विकल्प जब आप देखते हैं, एक ऐसी स्थिति जिसमें उच्च ब्याज दरों के कारण ऋण का पुनर्भुगतान करना कठिन या असंभव हो जाता है, इसे इंसॉल्वेंसी कहते हैं, डेप्ट ओवरहैंग नहीं कहते। तीसरा, एक ऐसी स्थिति जिसमें उधारकर्ता इकाइयों के परिसमापन के कारण मूल ऋण को तुलन पत्र या बैलेंस शीट से हटा, हटा दिया जाता है, इसको कहते हैं राइट ऑफ, डेप्ट ओवरहैंग नहीं कहते। और चौथा कोई नहीं, गलत ही है, तो दूसरा विकल्प सही है।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य है? पहला, मूल्य का संचय, सही है। लेखा की एक इकाई, सही है। विनिमय का माध्यम, सही है। फंक्शन ऑफ मनी, प्रायः मुद्रा की परिभाषा दी जाती है मीडियम ऑफ एक्सचेंज, विनिमय का माध्यम, लेकिन यह सिर्फ एकमात्र पहली परिभाषा है। इसके अलावा दो और परिभाषाएं हैं कि अगर मैं अभी मेरे पास जो मुद्रा है उसका उपयोग विनिमय के माध्यम के रूप में मैं नहीं कर रहा हूं, तब भी तो मैं अपनी मुद्रा किसी और को नहीं देता, क्योंकि यह क्रय शक्ति का भंडार भी है। क्योंकि मुझे पता है कि जब मैं निकलूंगा बाहर तो मेरे पास जो मुद्रा है उसका उपयोग मैं कर सकता हूं। इसके अतिरिक्त एक तीसरी परिभाषा भी है। जब मैं कहता हूं कि किसी व्यक्ति के पास बहुत अधिक मुद्रा है, किसी व्यक्ति के पास कम मुद्रा है, अर्थात यहां यूनिट ऑफ मेजरमेंट भी है, लेखा मापन की एक इकाई भी है। इसलिए इसका उत्तर होगा चौथा, एक, दो और तीन, तीनों सही हैं। अब देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, करेंसी। दूसरा, व्यावसायिक बैंकों द्वारा धारित निवल मांग। तीसरा, व्यावसायिक बैंकों की निवल सावधि जमाएं। और चौथा, डाकघर बचत संगठनों की कुल जमाएं। इसे हम कहेंगे कैश। निवल मांग जमाएं, इसे हम कहेंगे डिमांड डिपॉजिट। निवल सावधि जमाएं, इसे हम कहेंगे टर्म डिपॉजिट। तो C plus D D plus T D plus O D, ये होता है एम थ्री। एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी से मुद्रा के मापन की जो विधि है उसके अंतर्गत आपने पढ़ा होगा M one, M two, M three, M four. M three ये है और इसलिए पहला, दूसरा और तीसरा विकल्प में कुछ टाइपिंग का एरर है, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा पहला, दूसरा और तीसरा डी। चौथा सही नहीं है, क्योंकि जब हम एम थ्री के साथ पीओ को जोड़ देंगे, पोस्ट ऑफिस को जोड़ देंगे, तो ये बन जाएगा एम फोर। भारत में एम थ्री को बृहत मुद्रा, ब्रॉड मनी कहते हैं और एम वन को नैरो मनी या संकीर्ण मुद्रा कहते हैं।
यह जो क्लासिफिकेशन है, यह जो वर्गीकरण है मुद्रा का संकीर्ण और बृहत मुद्रा में, यह अमेरिकी वर्गीकरण पर आधारित है, जहां हम लोग एम और एएमआर का प्रयोग करते हैं। अमेरिका का एम भारत के एम वन के बराबर है, अमेरिका का एएमआर भारत के एम थ्री के बराबर है। लेकिन आप ये जो फॉर्मूला है M one, M two, M three, M four, इसमें आपको ध्यान क्या रखना है, 2012 में why we Reddy समिति की अनुशंसा पर मुद्रा के मापन में कुछ परिवर्तन किए गए और एम वन से पहले एम जीरो की संकल्पना भी आ गई है। तो आप जो परंपरागत मुद्रा का मापन जिस तरीके से किया जाता है और 2012 के बाद मुद्रा के मापन के जो नए फॉर्मूले आए, इस पर भी आप तैयार कर लेंगे। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रायः सुर्खियों में रहने वाले पद एंजल टैक्स का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है? पहला, एक अनन्य रूप से विदेशी कंपनियों द्वारा वित्त पोषित गैर सूचीबद्ध कंपनियों पर अधिरोपित कर, गलत। स्थानीय व्यवसाय और बाजार के संरक्षण हेतु विदेशी आयात पर, गलत। टैक्स हेवन देशों से होने वाले पूंजी, गलत। एंजल कर उन भारतीय गैर सूचीबद्ध कंपनियों पर लगाया जाता है जिनका मूल्यांकन कुछ और हो और उनमें होने वाला निवेश किसी और मूल्यांकन पर किया गया हो। तो मूल्यांकन के इस अंतर के कारण जो अतिरिक्त राशि भारतीय गैर सूचीबद्ध कंपनियां, जिसे हम स्टार्टअप्स भी कहते हैं, प्राप्त करती हैं, उन पर यह कर लगाया जाता है। 2012 में यह कर आया। वैसे मैं आपको बता दूं, एंजल टैक्स कोई कर नहीं है, यह आयकर का एक आयकर का ही एक प्रकार है। ऐसा नहीं है कि आपको भारत ने कोई एंजल टैक्स नाम का कोई कानून बनाया, यह आयकर का हिस्सा है। लेकिन चूंकि यह स्टार्टअप पर लगता है और स्टार्टअप्स में निवेश करने वाले को एंजल निवेशक कहते हैं, इसलिए इस कर का नामकरण एंजल टैक्स के रूप में किया गया है। लेकिन कोई, यह कोई एक नया कर नहीं है, यह आयकर का एक हिस्सा है। 2012 से लगना शुरू हुआ।
और इस पर बहुत सारे विवाद भी हैं, क्योंकि स्टार्टअप कंपनियों का कहना है कि हमारे मूल्यांकन में बहुत तीव्र परिवर्तन होते हैं, इसलिए एंजल टैक्स को लगाना स्टार्टअप के कार्यप्रणाली को नहीं समझने के कारण होता है। क्योंकि एंजल टैक्स कैसे लगता है? मान लीजिए कोई कंपनी है एक्स, इसने कहा कि मेरा वैल्यूएशन 100 करोड़ है, लेकिन दो महीने बाद एक्स को 200 करोड़ के वैल्यूएशन पर निवेश आ गया। अब सरकार कहेगी कि भाई आपने अपना मूल्यांकन तो 100 करोड़ बताया था, 200 करोड़ के मूल्यांकन पर कैसे आपने निवेश ले लिया? तो जो अतिरिक्त 100 करोड़ पर आपका निवेश आया है उसे निवेश नहीं माना जाएगा, उसे आपका लाभ माना जाएगा। स्टार्टअप कंपनियों का कहना है कि हमारे मूल्यांकन बहुत तेजी से बदलते हैं क्योंकि हम लोग नवीन तकनीक का प्रयोग करते हैं। स्टार्टअप का वैल्यूएशन हो सकता है एक सप्ताह में बदल जाए। जैसे अगर आप उदाहरण देखें व्हाट्सएप या फेसबुक, यूट्यूब, कितनी जल्दी इनका मूल्यांकन बढ़ा और आज ये विश्व की टॉप कंपनियों में आ जाती हैं। 100-200 साल पुरानी कंपनियाँ, गूगल का ही उदाहरण लीजिए, उनकी तुलना में गूगल तो बिल्कुल नई कंपनी है, लेकिन गूगल का मूल्यांकन देखिए। एप्पल का पहला फोन कब आया? तो चूँकि तकनीक में परिवर्तन बहुत तेजी से होता है, इसलिए मूल्यांकन भी बदलता है। और जो मूल्यांकन सरकार अपने दस्तावेजों में लिखकर बैठी है वो काफी पुराने हैं। सरकार स्टार्टअप्स के साथ मिलकर इस मामले को सुलझा रही है और कई प्रकार की रियायतें भी सरकार ने एंजल टैक्स से स्टार्टअप्स को दी है। तो आज हमने 25 प्रश्नों पर अपना अध्ययन किया, लेकिन जो प्रश्न हमने देखे, प्रश्नों के उत्तर आपको नहीं देखने हैं। जिन जिन संकल्पनाओं की चर्चा मैंने प्रश्नों की व्याख्या के दौरान की, आपको उन संकल्पनाओं पर काम कर लेना है, तभी आप Target Prelims 2024 के अंतर्गत जो अलग-अलग विषयों पर कक्षाएँ बहुविकल्पीय प्रश्नों के आधार पर आयोजित की जा रही हैं, उसका लाभ ले पाएँगे। Thank you so very much. Wish you all the best. Thank you.